Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे आयरन सुक्रोज इन्जेक्शन के बारे में। तो हम सीखेंगे ये इंजेक्शन के बेसिक यूज़ के बारे में कि कौन से अलग-अलग मेडिकल कंडीशंस के अंदर ये इंजेक्शन को यूज़ किया जाता है। साथ ही जानेंगे उसके DOSE के बारे में, उसके SIDE EFFECTS क्या होती है एंड वार्निंग एंड कॉन्ट्राइंडिकेशंस के बारे में सीखेंगे डिटेल में आज के लेक्चर में। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, एक्सेस करिए study material, test series, disease and medicine related course PharmaRocks के ऐप ऊपर के, जहाँ पे आप सीखिए अलग अलग दवाइयों के बेसिक यूज़ के बारे में, उनके dose, side effect, warning, contraindications एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में सरल भाषा में PHARMAROCKS के मोबाइल एप्लीकेशन के ऊपर। Android user Android app download करें, iPhone यूज़र ऐप स्टोर से, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी। तो अब सीखते हैं आयरन सुक्रोज इन्जेक्शन के बारे में। तो ये इंजेक्शन ऐसे क्लास का मेडिकेशन हम कहेंगे कि जो nutritional supplements के कैटेगरी में आते हैं और ये हमें आयरन सुक्रोज जो है वो प्रोवाइड करता है। तो आयरन जो है उसका इम्पोर्टेंस हमारे बॉडी के अंदर है, हमारे, अ, आरबीसी के डेवलपमेंट के अंदर, और प्रॉपर जो हीमोग्लोबिन जो होता है उसकी प्रॉपर मात्रा जो हमारे बॉडी के अंदर, हमारे ब्लड के अंदर बनी रहे, उसके लिए ये आयरन का काफ़ी इंपॉर्टेंस होता है। तो जब आयरन, आयरन डेफिशिएंसी होती है आपके बॉडी के अंदर तो उसके कारण भी, अ, एनेमिक कंडीशन जो है वो फॉर्म होती है कि जिसको हम कहते हैं iron deficiency anemia. तो इसके इलाज में ये इंजेक्शन जो है वो खासकर यूज़ किया जाता है और 100 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में ये इंजेक्शन अवेलेबल होता है और 20 मिलीग्राम जितना मेडिकेशंस रहता है पर एम एल, तो आप 100 एम जी जो है वो रहता है 5 एम एल के अंदर की। ये जो एम्प्यूल दिया जाता है उसके अंदर जो है वो 5 एम एल जितना मेडिकेशंस रहता है और जिसके अंदर ड्रग रहेगी 100 मिलीग्राम, और समझो कि 1 एम एल दिया जाता है तो उसके अंदर 20 मिलीग्राम जितना मेडिकेशन जो है वो रहता है। उसके लेबल की हम डिटेल स्टडी करें तो लेबल के अंदर आप सबसे पहले हम देखते हैं यहाँ पे कि प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन है, because यहाँ पे आर एक्स लिखा है, एज वेल एज ये रेड कलर का जो बॉक्स है उसमें भी लिखा है कि ये, अ, शेड्यूल एच की ड्रग है और शेड्यूल एच की ड्रग जब रिटेल में बेची जाती है तो प्रिस्क्रिप्शन के बिना आप उसको बेच नहीं सकते, तो प्रॉपर प्रिस्क्रिप्शन के साथ ही उसका जो है वो, अ, रिटेल में आप बेच सकते हैं। बाकी बात करें तो यहाँ पे लिखा है कि इंट्रावेनस यूज़, मतलब कि आईवी से दिया जाता है, वेन के अंदर ये इंजेक्शन पेशेंट को दिया जाता है। फिर उसकी स्टोरेज की बात करें तो 25 डिग्री से बिलो उसको जो है वो स्टोर किया जाता है और, और लाइट से आपको प्रोटेक्ट करना है, बट उसको फ्रीज नहीं करना है, ये खास लिखा है वार्निंग कि डू नॉट फ्रीज। फिर कंपोजिशन हम देखें तो एक एम एल के अंदर क्या कंपोजिशन रहेगा, तो एक एम एल के अंदर रहेगा फेरिक हाइड्रोक्साइड रहेगा, और उसका कॉम्प्लेक्स रहेगा सुक्रोज के साथ कि जो इक्विवेलेंट है एलिमेंटन, एलिमेंटल आयरन जितना 20 मिलीग्राम जितना। तो जब आप एक एम एल जितना ये मेडिकेशंस लेते हैं तो एक एम एल के अंदर मेडिकेशन के तौर पे आयरन रहता है 20 मिलीग्राम की जो सुक्रोज के साथ कॉम्प्लेक्स के तौर पे है, और जब 5 एम एल जितना ये इंजेक्शन दिया जाता है तो उसके अंदर टोटल ड्रग रहती है 100 मिलीग्राम। आगे देखिए उसके बारे में तो ये इंजेक्शन स्पेशली क्यों दिया जाता है या फिर कौन से कंडीशन में यूज़फुल साबित होता है, तो ऐसे कंडीशन की जहाँ पे पेशेंट के अंदर हीमोग्लोबिन की कमी है और RBC red blood cell body के अंदर बहुत ही कम है, तो उस वक्त आरबीसी के प्रॉपर प्रोडक्शन के लिए कि रेड ब्लड सेल का जो प्रोडक्शन होता है हमारी बॉडी के अंदर उसको फास्टर करने के लिए कि जहाँ पे आयरन जो है वो हेल्प करेगा कि जिससे खून की कमी जो है वो कम होती है, कि जो रक्त कोशिकाएं जो हमारी होती है उसके उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए आयरन सुक्रोज जो है वो रक्त में आयरन की जगह लेता है कि जिससे पेशेंट के अंदर एचबी और आरबीसी इंक्रीज होता है। और स्पेशली ऐसे पेशेंट की जिनके अंदर क्रोनिक किडनी डिसीज है, तो ऐसे पेशेंट्स को ये इंजेक्शन काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल साबित होता है। ये इंजेक्शन के बारे में और ज़्यादा डिटेल में समझे तो ये एक डार्क ब्राउन कलर का लिक्विड सॉल्यूशन होता है कि ऐसे पेशेंट को स्पेशली दिया जाता है कि जो टैबलेट या फिर कैप्सूल्स लेने के बावजूद भी उनके बॉडी के अंदर आरबीसी भी इंक्रीज नहीं होते या फिर एचबी भी इंक्रीज नहीं हो रहा, और शायद ऐसी कंडीशन है कि वो टैबलेट या फिर कैप्सूल नहीं खा पा रहे, तो उस वक्त उनको इंजेक्शन देकर जो है वो खून की कमी को पूरा किया जाता है। तो स्पेशली इंट्रावेनसली पेशेंट को दिया जाता है कि जिनको iron deficiency anemia है और वो टैबलेट या फिर कैप्सूल खाने से ठीक नहीं हो रहे, तो आईवी इंजेक्शन उनको दिया जाता है। फिर आगे देखें तो ये मेडिकेशन की इफेक्टिवनेस रहती है मोर देन 80% कि जो पेशेंट्स को ये इंजेक्शन्स दिए जाते हैं तो 80% या फिर उससे ज़्यादा पेशेंट को काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स और इफेक्ट मिलती है। और एक स्टडी के अनुसार ये इंजेक्शन रेगुलर लेने के बाद या फिर उसका जो कोर्स या फिर थेरेपी होती है वो लेने के बाद जो एचबी का जो लेवल है कि जिसको हीमोग्लोबिन हम कहते हैं, तो उसका लेवल एटलीस्ट 20 ग्राम पर लीटर जितना जो है वो पेशेंट के अंदर इंक्रीज होता है कि जिससे उसकी खून की कमी धीरे धीरे पूरी हो जाती है। और ये इंजेक्शन को देने के लिए कई बार उसको डाइल्यूट भी किया जाता है 0.9% NaCl के साथ। आगे उसके रूट के बारे में समझे तो ये इंजेक्शन कौन से रूट से दिया जाता है, तो वो वेन में दिया जाता है, कभी भी उसको सबक्यूटेनियस या फिर इंट्रामस्कुलरली नहीं दिया जाता है, डायरेक्टली वेन में जो है वो एक्सपर्ट के द्वारा ये इंजेक्शन दिया गया है। तो इसलिए आप देखो कि वायल या फिर एम्प्यूल के ऊपर ये वार्निंग या फिर जो इंस्ट्रक्शंस भी लिखी है कि फॉर इंट्रावेनस यूज़ ओनली, कि प्रिस्क्रिप्शन के साथ आईवी के लिए ही उसको यूज़ करें।
फिर लिखा है कि जो अब आप अनडाइल्यूटेड यूज़ करते हैं, कि डायरेक्टली डाइल्यूट किए बिना यूज़ करते हैं, कि डायरेक्टली पेशेंट को इंजेक्ट करते हैं ये इंजेक्शन वेन में, तो 100 मिलीग्राम मेडिकेशन डिलीवर होने के लिए एटलीस्ट दो से पाँच मिनट जो है वो लगनी चाहिए। तो जो आप पाँच एम एल जो डिलीवर करते हैं पेशेंट को, तो एटलीस्ट दो से पाँच मिनट लगाइए। ऐसे नहीं कि काफ़ी फास्ट दे देते हैं इंजेक्शन, स्लोली देना चाहिए कि जिससे कोई SIDE EFFECTS वगैरह डेवलप ना हो और प्रॉपर मेडिकेशन जो है वो दो से पाँच मिनट में पेशेंट के अंदर डिलीवर हो। डाइल्यूटेड फॉर्म में देते तो प्रॉपर डाइल्यूशन किया जाता है और डाइल्यूशन के लिए यूज़ किया जाता है पॉइंट नाइन परसेंट एन की जो हंड्रेड एम एल के स्ट्रेंथ में रहेगा। कि यहाँ पे आप देखो सोडियम क्लोराइड का इंजेक्शन है एज पर यू एस पी पॉइंट नाइन परसेंट उसकी स्ट्रेंथ है और ये हंड्रेड एम एल का सिंगल डोज वायल रहता है। तो इसको यूज़ किया जाता है जब आप उसको डाइल्यूट करके देते हैं, और ये डाइल्यूट करके जब आप आईवी ड्रिप लगाते हैं पेशेंट को तो वो एटलीस्ट पंद्रह मिनट तक जो है वो चलनी चाहिए। तो ये जो पूरा मिक्सचर तैयार होगा हंड्रेड एम एल का ये नॉर्मल सलाइन सॉल्यूशन और पाँच एम एल का आपका ये मेडिकेशन, तो टोटल जो हंड्रेड एंड फाइव एम एल जितना मिक्सचर तैयार होगा, तो हंड्रेड एंड फाइव एम एल जितना मिक्सचर आप जो है वो लेने डिलीवर करने के लिए एटलीस्ट जो है वो पंद्रह मिनट लीजिए कि जिससे प्रॉपर जो है वो पेशेंट के अंदर जो मेडिकेशन है वो आसानी से रिलीज़ हो सके। DOSE की हम बात करें तो जो एडल्ट पेशेंट होते हैं वो 600 मिलीग्राम जितना आयरन सुक्रोज जो है वो ले सकते हैं, रिसीव कर सकते हैं पर वीक। तो उसकी लिमिट हो जाएगी कि 600 mg आप जो है वो दे सकते हैं पर वीक। तो ऐसा नहीं कि आप प्रॉपर एक ही दिन में 600 mg दे दें, उसको डिवाइडेड डोज में दिया जाता है। मतलब कि आप इस तरह से कर सकते तो 100 मिलीग्राम आप दे सकते हैं पर डे, पर ज़्यादा से ज़्यादा एक वीक का 600 mg से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। वो खास ध्यान रखने की कभी भी हायर डोज में मेडिकेशंस को यूज़ नहीं करनी चाहिए। तो चिल्ड्रन के लिए हम बात करें तो 0.5 मिलीग्राम पर केजी के तौर पे आप उसका डोज कैलकुलेशन करके चिल्ड्रंस को दे सकते हैं। एंड कभी भी हाई डोज में यूज़ ना करें और ट्रीटमेंट जो है वो आप लोअर डोज से भी स्टार्ट कर सकते हैं। उसके यूज़ हम देखें तो ऐसे पेशेंट्स को दिया जाता है कि जिनके अंदर iron deficiency anemia है और साथ में क्रोनिक किडनी डिसीज़ भी है, कि क्रोनिक किडनी डिसीज़ के जो पेशेंट कि उनके किडनी जो है वो अच्छे से काम नहीं कर रही और उनको साथों साथ iron deficiency anemia है, तो उन लोगों को ये इंजेक्शन जो है वो प्रिस्क्राइब किए जाते हैं। साथों साथ ऐसे एनीमिक पेशेंट की जिनके अंदर खून की कमी है, हीमोग्लोबिन कम है और रेड ब्लड सेल काफ़ी कम है, कि यहाँ पे आप देखो कि ये जो हाथ आप देखो इसके कंपेयर में, तो यहाँ पे रेडनेस जो है वो आपको काफ़ी कम दिख रही है कि रेडनेस काफ़ी कम है। उसका रीज़न है कि एच बी पेशेंट के अंदर कम है और रेड ब्लड सेल बहुत ही कम है।
सेम यहाँ पे ये वाले हाथ पे भी आप देखो तो वो भी सेम कंडीशन है, जबकि ये वाले हाथ में और ये वाले हाथ में आपको प्रॉपर जो है वो रेडनेस देखने को मिल रही है, बिकॉज यहाँ पे एच बी जो है वो वो भी प्रॉपर है, रेड ब्लड सेल भी यहाँ पे प्रॉपर है कि जिससे पेशेंट के अंदर खून की कमी नहीं है। बट जब ऐसी कंडीशन होती है कि रेडनेस काफ़ी कम है बॉडी के अंदर, एच बी बहुत कम हो गया है, आरबीसी कम हो गया है और एनीमिक पेशेंट है, तो उसके इलाज में ये इंजेक्शन को यूज़ किया जाता है। उसके SIDE EFFECTS हम देखें तो इंजेक्शन साइट्स पे आपको रिएक्शंस हो सकते हैं, जैसे कि जिस जगह पे इंजेक्शन दिया है कि वहाँ पे आपको जो है वो स्वेलिंग जो है वो देखने को मिले, सूजन हो सकती है। इंजेक्शन साइट पे आपको रेडनेस जैसा फील कर सकते हैं आप, या फिर वहाँ पे आपको कई बार पेन हो सकता है। तो ऐसे कुछ इंजेक्शन साइट के रिएक्शंस देखने को मिलते हैं कि जब ये इंजेक्शन पेशेंट को लगाया जाता है। कुछ पेशेंट्स नोजिया वॉमिटिंग फील करते हैं, मतलब कि उल्टी हो जाना, जी घबराना, बेचैनी हो जाना, ऐसे कंडीशन जो है वो देखने को मिलते हैं कुछ लोगों के अंदर ये इंजेक्शन देने के बाद। फिर कुछ लोगों के अंदर टेस्ट चेंज जैसा फील होना कि उनको टेस्ट सही से पता नहीं चलते जब ये इंजेक्शन की ट्रीटमेंट चलती होती है। सर दर्द जैसा कुछ लोग फील करते हैं, और ब्लर विजन मतलब कि धुंधला दिखना, लास्टिंग डिजीनेस मतलब कि डिजीनेस जैसा फील करते हैं, या फिर फेंटनेस मतलब कि नींद आती हो ऐसा फील करेंगे, या फिर फेंटनेस मतलब कि अचानक से चक्कर आके गिर जाना, ऐसे कंडीशन भी प्रोड्यूस होती है। कुछ लोगों को फीवर हो जाता है, बुखार आ जाता है, चेस्ट में पन पेन होना मतलब कि सीने में दर्द हो सकता है, या फिर सीने में भारीपन महसूस होना कि जो चेस्ट टाइटनेस की जो कंडीशन हम कहते हैं मेडिकल टर्म में। डिफ़िकल्टी इन ब्रीथिंग मतलब कि सांस लेने में आपको तकलीफ हो सकती है। अनयूजुअल हार्ट बीट जैसे साइड इफेक्ट मतलब कि आपके हार्ट बीट जो है वो आपके हार्ट रेट कई बार इंक्रीज हो गए या फिर डिक्रीज हो जाएंगे। टिंगलिंग जैसा फील होना मतलब कि कई बार हम ऐसा फील करते कि हमारे हाथ या पैर में इस तरह से आ, कोई इंसेक्ट जो है वो आ, दर्द दे रहे हैं, बट एक्चुअल में वहाँ पे कोई भी इंसेक्ट नहीं होते। तो ऐसे जो आप फील करते हैं कई बार टिंगलिंग जैसा, ऐसा आप फील कर सकते हैं। और सडन वेट चेंज मतलब कि अचानक से बॉडी वेट जो है वो चेंज होना, ऐसा आप फील करेंगे, या फिर बॉडी में सूजन आ जानी, या फिर ब्लोटिंग जैसा जो है वो पेशेंट फील करते हैं कि पेट में गैस जैसा फील करना, बाहर पेट में भारीपन जैसा फील करना, ऐसे SIDE EFFECTS डेवलप होते हैं आयरन सुक्रोज इन्जेक्शन लेने के बाद। वार्निंग हम देखें तो ये इंजेक्शन को लेना आप तुरंत बंद कर दें कि अगर आप कोई भी ऐसे SIDE EFFECTS आपके बॉडी के अंदर डेवलप हो रही है जो अभी हमने डिस्कस की, इसमें से कोई भी साइड इफेक्ट ज़्यादा सीरियस हो रही है तो तुरंत ये इंजेक्शन को लेना जो है वो बंद कर देना चाहिए। तो ये खास ध्यान रखें कि सीरियस साइड इफेक्ट हुई तो इसको जो है वो यूज़ ना करें, डोंट यूज़। सेकंड, अगर आपको एलर्जी है आयरन सुक्रोज की तो भी उसको यूज़ ना करें। फिर ऐसी मेडिकल हिस्ट्री रही है आपकी कि आपने पास्ट में कई बार आयरन सुक्रोज यूज़ किया था और कोई एलर्जिक रिएक्शंस हो गए थे बॉडी के अंदर, तो तुरंत डॉक्टर और फार्मासिस्ट को आप बताइए और ये मेडिकेशन को यूज़ ना करें। हाइपर सेंसिटिविटी हो जाती है ये इंजेक्शन को लेने के बाद, तो इसको यूज़ ना करें। दूसरी एक वार्निंग रहेगी कि कभी भी उसका सेल्फ मेडिकेशन ना करें, प्रॉपर मेडिकल सुपरविज़न में ही ये आयरन सुक्रोज इंजेक्शन लगाए जाते हैं। प्रेगनेंसी के दौरान हम बात करें तो ये मेडिकेशन सेफ है प्रेगनेंसी के दौरान, बिकॉज जब भी उसकी एनिमल स्टडीज़ वगैरह हुई तो उसमें कोई ऐसे हार्मफुल इफेक्ट्स जो है वो देखने को नहीं मिली। और जब प्रेगनेंसी के दौरान आपको iron deficiency anemia है तो ऐसे कंडीशन में पेशेंट को ये आयरन सुक्रोज के इंजेक्शन दिए जाते हैं, तो सेफ रहेगा ये इंजेक्शन प्रेगनेंसी के दौरान। तो ऐसे सीखिए अलग अलग दवाइयों के बेसिक यूज़ के बारे में, उनके DOSE के बारे में, वार्निंग, साइड इफेक्ट, कॉन्ट्राइंडिकेशंस, एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में सरल भाषा में PHARMAROCKS की ऐप ऊपर। तो ऐप डाउनलोड करें PHARMAROCKS, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, या फिर व्हाट्सएप कर सकते हैं ये नंबर पे लिंक पाने के लिए। कंट्री कोड आप यूज़ कर सकते हैं +91 और ऐप डाउनलोड कर लीजिए PHARMAROCKS, एंड्रॉयड एप्लीकेशन है गूगल प्ले स्टोर पे, APPLE iPhone ऐप है ऐप स्टोर पे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Good luck and all the best.